काश मैंने तब यह कर लिया होता तो आज मुझे ये दिन ना देखना पढ़ी काश मैंने तब पढ़ लिया होता तो आज फेल ना होना पढ़ता काश मैंने तब मैंनत के होती तो आज मुझे रोना ना पढ़ता काश ये काश वो पर क्या क्या है जब तुम्हें पता ही था कि अगर आज करूँगा तो कल अच्छा बितेगा तो फिर किया क्यों नहीं अगर आज मैनत करूँगा तो कल तो शफल वो ही जाऊंगा तो फिर करते क्यों नहीं जब सब पता ही है कि राष्टे में आगे चलने से मुझे मंजिल तो मिल ही जाएगी तो फिर चलते क्यों नहीं क्यों क्योंकि अभी तक सही मौका नहीं मिला इसलिए या फिर तुम उसे काम को करना ही नहीं चाहते सब कहते है कि सही मौका आने पर मैं ये करूँगा मैं वो करूँगा पर क्या कभी वो सही मौका आता भी है नहीं तुमें सिर्फ एक बहाना चाहिए मौके का और कुछ नहीं और बाद मैं कहोंगे कि कास मैंने तब कर लिया होता सही मौका इंतिसार करने से नहीं आता मेरे दोस्त हर एक मौके को सही बनाना पड़ता है और एक नहीं शुरुआत करने पड़ती है कौन कहता है कि मौके नहीं मिलते हर रोज हर वक्त हर गड़ी हर एक सेकंड तुम्हें एक नया मौका मिलता है कुछ नया करने का और आगे बढ़ने का पर तुम उस मौके का इस्तमाल नहीं करते हर एक वक्त तुम्हें एक नया मौका मिलता है कुछ नया शुरू करने का पर हैं ने बलम्तों हरएक work को सही समझ कर सुरूआत करनी पड़िए जो कंदे हैं कि सही मोका आने पर मातलों जोका मांदीना चाहिए वरना बाताएं पच्छताना कड़ता है पर ऐसा नहीं होता है लुक्ष हरे हैं मोकंक्य में से तुम्हे JIMनेख पर चला भी जाएगा और तुम सिर्फ उसका करते रहे जाओगे, यही है सही मौक़ा, ऐसा मानकर ही तुमें चौका मार देना चाहिए, वरना यह वक्त तुमें चौका देगा कि तुमने गवा दिया था सही मौका, यही तो وक्त है उच नया शुरू करने का वरना ऐसे ही दिन बित्ते चाहेंगे और तुम वही के वही रह जाओगे अभी भी समय है मोके को तलासना बंद करो और काम में लग जाओ और अपनी वाकात बना लो वरना जब समय तुमें तुमारी वाकात बताएगा तब तुम चाहकर भी कुछ नहीं कर पाओगे बस तुमारे पास पच्टाने के अलावा और कुछ नहीं बचेगा वीडियो के अंद में सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा ना तू कर इतजार मोके का ना ही कर इतजार समय का बस शुरू कर अपना काम और मेहनत वरना भीतेगा समय और तु रह जाएगा आपके ला कर सफलता मिलेगे जरूर एक बाद बस मोके का नहीं सफलता का इतजार कर